हेलो फ्रेंड्स, एक बार आपका फिर से स्वागत है अपने assetcompounders में। आज का जो टॉपिक है वो है बैंक निफ्टी। आज हम बात करेंगे बैंक निफ्टी के बारे में और बैंक निफ्टी के बिहेवियर के बारे में। इसमें कितने स्टॉक्स होते हैं, इसका इंडेक्स में क्या वेटेज होता है। बैंक निफ्टी और निफ्टी हमेशा पैरेलल चलते हैं, साथ साथ चलते हैं, कभी अपोजिट होता है डायरेक्शन। इसमें कौन कौन से स्टॉक्स हैं, कैसे इसका बिहेवियर रहता है, इंडेक्स में वेटेज क्या रहती है इस चीज़ के अंदर। तो आज हम बैंक निफ्टी के बारे में जानने की कोशिश करेंगे और इसके स्टॉक्स के बारे में पढ़ेंगे कौन कौन से इसमें स्टॉक्स हैंगे जो इसके अंदर जो ट्रेड करते हैं। जो बैंक निफ्टी का जो इंडेक्स हैगा वो इंडेक्स ये प्रोवाइड करता है इन्वेस्टर को मार्केट इंटरमीडिएट्स के लिए, एक benchmark that capture of the capital market performance of Indian market. Index के अंदर जो इसमें जो मैक्सिमम जो स्टॉक्स हैंगे वो है 12 लिस्टेड कंपनीज के इसमें स्टॉक होते हैं जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में जो लिस्टिंग होती है इसकी। सेकंड, ये जो काम करता है, ये काम करता है bank Nifty free float market capitalisation method के ऊपर, यानी कि इसमें जो किया जाता है ये फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन के ऊपर ये कंप्यूट किया जाता है। Nifty bank index can be used for a variety of purpose such as benchmarking funding, portfolio, launching of index funds, ETFs and structure product के बारे में ये यूज किया जा सकता है। ये वाला भी जो ये बैंक निफ्टी है, बैंक निफ्टी का जो बिहेवियर होता है, इसमें हम सोचते हैं कि इसमें सारे बैंक्स आते हैं जितने भी इंडिया में जो लिस्टेड बैंक हैंगे, नहीं, इसमें सारे बैंक्स नहीं आते हैं। ओनली 12 लार्ज कैपिटल बैंक इसके अंदर लिस्टेड आते हैं इसके अंदर। और इसको टाइम टू टाइम इसमें इंडेक्स में रीबैलेंसिंग भी होती है कि कौन से इसमें स्टॉक्स में आएंगे और कौन से इसके अंदर जाएंगे। और वो भी जानेंगे हम आज इसके बारे में कि कौन से इसमें स्टॉक्स हैं और क्या इनका बिहेवियर रहता है और इनकी वैल्यू क्या है, मार्केट में रेट क्या चल रहा है। तो इस सभी के बारे में जानने के लिए हम बताते हैं आगे। फर्स्ट, जो ये काम करता है इसमें periodic capped free float market capitalisation है इसके अंदर। जो बैंक निफ्टी है, बैंक निफ्टी जो बेस डेट है वो है इसकी 1 जनवरी 2000। जो ये बेस डेट जो इसकी वैल्यू मानी जाती है वो थी 1000 का। बेस वैल्यू है इसकी 1000 और बेस डेट है इसका जनवरी 1 2000। और लॉन्च कब किया गया था बैंक निफ्टी को, इसके बारे में बताते हैं। जो लॉन्च था इसका 15 सितंबर 2003 को इसको लॉन्च किया गया था। यानी कि ये अपना F&O trade में भी ट्रेडिंग की जाती है और इसका इंडेक्स में भी इसका ट्रेड होता है।
और जो इसका जो कैलकुलेशन होता है वो होता है आपका रियल टाइम बेसिस पे, जो या टाइम टू टाइम जैसे कहते हैं कि अभी आपका रेट क्या चल रहा है, एक घंटे बाद क्या चल रहा है, इंटरडे में क्या रेट है, इंटरडे इसकी क्या मूवमेंट है, डे में क्या है, वीक में क्या है, तो इसका रियल टाइम बेसिस पे इसकी प्राइस की रिबैलेंसिंग होती है और रेट रियल टाइम बेसिस पे इसका चलता है। और जो इंडेक्स को रीबैलेंसिंग किया जाता है वो किया जाता है आपका सेमी एंड एनुअली बेसिस के ऊपर, यानी कि 6 महीने में और साल में एक बार इसको रीबैलेंसिंग किया जाता है। अगर हम इस इंडेक्स के रिटर्न की बात करें तो इसमें अभी तक रिटर्न क्या दिया है और इसका क्या चीज चल रही है जब से इसमें स्टार्ट हुआ है, और क्वार्टरली, ईयरली और मंथली ये सब क्या चल रहा है। अगर हम देखें तो इसका जो रिटर्न है, प्राइस रिटर्न इसका क्वार्टरली का अभी जो करंट में है 7.763% के आसपास इसने अभी तक रिटर्न दिया क्वार्टरली के हिसाब से। अगर एक साल के रिटर्न के बारे में अगर हम बात करें तो 19.71% अप्रोक्सीमेटली 20% से ऊपर का इसने रिटर्न दे चुका है ये वाला भी। और एक साल की अगर हम बात करते हैं तो 74.46% के आसपास इसने भी रिटर्न दिया है। अगर हम ओवरऑल 5 साल की अगर बात करें इसके तो 14% के आसपास का इसका रिटर्न अभी तक आया है। और जब से अगर हम बात करें जब से इंडेक्स बना है और जब से इसके अंदर ट्रेडिंग स्टार्ट हुई है अभी तक इसने 19% के अप्रोक्सीमेटली इसने रिटर्न दे दिया है। अगर हम इसके स्टैंडर्ड डेविएशन के बारे में बात करें तो एक साल का जो स्टैंडर्ड डेविएशन है इसका 25 का है और 5 साल का भी स्टैंडर्ड डेविएशन इसका 25 है। और अभी तक जो इसमें स्टैंडर्ड डेविएशन है इसका 30 के आसपास का है। अगर हम इसका बीटा निफ्टी के बारे में अगर देखते हैं तो इसमें जो बीटा है निफ्टी का वो है इसमें 1.40 के आसपास, और जो इसमें 5 साल का देखते हैं वो है 1.24%, यानी कि निफ्टी और ये अप्रोक्सीमेटली साथ साथ ही मूव करता रहता है इस चीज के अंदर। अगर अभी तक का अगर देखा जाए तो 1.09% के आसपास है। अगर निफ्टी अगर यहाँ पे स्टार्ट हुई है और ये भी चल रहा है तो उस चीज के बारे में इसका जो बीटा जो चल रहा है इसके अंदर जो कोरिलेशन देखा है निफ्टी के साथ, इसका जो कोरिलेशन है एक साल का वो है 0.86, 5 साल का है 0.90 और अभी तक जो देखा जाए तो वो है 0.83% के आसपास इसका अभी निफ्टी 50 के साथ कोरिलेशन है, यानी कि निफ्टी 50 भी F&O में है और बैंक निफ्टी भी F&O में है। तो इसके साथ हम कह सकते हैं कि निफ्टी 50 और बैंक निफ्टी काफी ज्यादा साथ साथ मूव करते हैं एक तरह से। अगर हम इसके पीई के बारे में फंडामेंटल देखा जाए तो इसका जो पीई है बैंक निफ्टी का वो है 24.32 और जो इसका प्रॉफिट और बुक वैल्यू है इसकी 2.81 की है और जो इसका डिविडेंड यील्ड है वो है आपका 0.33। अगर ओवरऑल अगर देखते हैं इसमें जो वेटेज है स्टॉक्स की वो क्या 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 रोल निभाते हैं उस चीज के बारे में बात करते हैं अभी।
जो इसके अंदर जो मोस्ट वेटेज वाले जो स्टॉक्स हैं जो इस इंडेक्स के अंदर अपनी वेटेज रखते हैं, तो उन स्टॉक्स में जो सबसे पहले नाम आता है उसका नाम है आपका HDFC bank limited. HDFC bank limited काफी ज्यादा वेटेज रखता है बैंक निफ्टी के अंदर। जो अभी जो करंट जो वेटेज है इसकी वो है 28.02% के आसपास। यानी कि अगर ये मान लो कि अगर बैंक इंडेक्स अगर 100 पॉइंट अगर मूव करता है तो ये 20 पॉइंट इसके ही हो जाते हैं एक तरह से 28 पॉइंट। अगर सेकंड अगर मूवमेंट देखी जाए तो वो है ICICI bank limited, जिसकी वेटेज है करंट अभी 20.92% के आसपास। नेक्स्ट सिंबल के आसपास आते हैं हम। नेक्स्ट सिंबल है अपना State Bank of India. State Bank of India की जो वेटेज है अभी वो है 13.03% के आसपास। नेक्स्ट सिंबल है अपना कोटक महिंद्रा बैंक लिमिटेड, जिसकी अभी जो वेटेज चल रही है अभी बैंक निफ्टी में वो है 12.67% के आसपास। इसके बाद नेक्स्ट टिप आती है अपने पास Axis bank limited. Axis bank limited की जो अपनी वेटेज है वो है अभी 12.36% के आसपास। यानी कि ये मेजर जो पांच बैंक है ये काफी ज्यादा रोल प्ले करते हैं बैंक निफ्टी के अंदर, जिसकी जो सबसे ज्यादा जो वेटेज चलती है अभी करंट मार्केट के सिनेरियो के हिसाब से। अगर इसके बाद अगर नेक्स्ट सिंबल देखते हैं तो वो है आपका इंडस बैंक लिमिटेड, जिसमें कि बैंक निफ्टी की जो वेटेज है वो है 5.30% के आसपास। इसके बाद आता है AU small bank finance bank limited, जो रिसेंटली आया था, इसकी जो वेटेज है वो है 2.01% के आसपास है। इसके बाद आता है बंधन बैंक लिमिटेड, जिसकी वेटेज है अपनी 1.51% के आसपास। इसके बाद आता है अपना फेडरल बैंक लिमिटेड, जिसकी वेटेज है अपनी 1.33% के आसपास। इसके बाद आता है अपना IDFC first bank limited, जिसकी वेटेज है करंट अभी 1.17% के आसपास की। अब हम देखेंगे कि इसमें इंडेक्स के अंदर आने का क्राइटेरिया क्या होता है बैंक निफ्टी के अंदर, और एक्सक्लूड का और इंक्लूड में क्या क्या चीज होती है, और क्राइटेरिया के बारे में इसके जानेंगे कि इसका जो बिहेवियर होता है मार्केट का वो क्या रहता है। अगर हम इसमें क्राइटेरिया देखे जाए, eligibility criteria of selection of bank Nifty, पहले इसमें completion part from the Nifty 500 में होनी चाहिए at the time of review. In case the number of eligible stock representing a particular sector with Nifty 500 falls below 10, then deficient number of stocks shall be selected. यानी कि अगर 10, अगर इसमें अगर डाउन हो जाते हैं तो इसमें सिलेक्टेड किया जाता है। तो from the universe of stocks ranked within top 800 based on both average जो होती है इसकी डेली टर्नओवर बेसिस पे होता है and average daily full market operations के बेस पे होता है, या previous 6 months periodical data time use के ऊपर इसका रीबैलेंसिंग की जाती है निफ्टी 500 के हिसाब से। जो सेकंड जो इसका क्राइटेरिया है वो है इसका company should apart from the banking sector, company banking sector से रिलेटेड होनी चाहिए, तो वही कंपनी इसके अंदर आ सकती है जो बैंकिंग सेक्टर में हो, तो वही बैंक निफ्टी के अंदर आ सकती है। थर्ड जो क्राइटेरिया है इसका वो है company trading frequency should be at least 90%, यानी कि जो इसका जो क्राइटेरिया है कंपनी में जो ट्रेडिंग की जो फ्रीक्वेंसी है वो अप्रोक्सीमेटली 90% के आसपास होनी चाहिए। And the company fourth criteria इसका the company should have a listing history of 6 month, यानी कि कम से कम 6 महीने तक लिस्टिंग होनी चाहिए। A company which comes out an IPO, अगर आईपीओ के थ्रू अगर कोई कंपनी अगर आती है तो eligible and inclusion for inclusion, इसमें आने का जो क्राइटेरिया है इंडेक्स के अंदर, it fulfills the normal eligibility criteria for the index of 3 month period या instead of a 6 month period. Next criteria is the companies that are allowed to trade in F&O segment are only eligible to do constituent of the index. इसके अंदर एक क्राइटेरिया हो रहा है कि जो कंपनीज है वो F&O segment के अंदर लिस्टेड होनी चाहिए, क्योंकि बैंक निफ्टी F&O sector में भी है और इंडेक्स इक्विटी के अंदर भी है, बट ये बैंक जो F&O में ट्रेड करता है तो इसके सारे स्टॉक्स भी F&O में लिस्टेड होने जरूरी होते हैं। छठा है इसमें final selection of 12 companies shall be done based on free float market capitalization of the companies. Next है अपना weightage of each stocks in the index is calculated in based of free float market capitalization such that no single stock shall be more than 33%, यानी कि 33% से ज्यादा का स्टॉक्स के अंदर वैल्यू नहीं होनी चाहिए वेटेज की सिंगल स्टॉक्स की। और जो वेटेज है वो for top 3 stocks shall not be more than 62%, 62% से ज्यादा की वेटेज 3 स्टॉक्स के अंदर नहीं होनी चाहिए एट टाइम ऑफ रीबैलेंसिंग। जब हम बैंक निफ्टी को जब रीबैलेंसिंग करते हैं तो इसमें जो स्टॉक्स की जो वैल्यू है, फर्स्ट जो क्राइटेरिया होता है इसके अंदर मेन जो है ना उसकी जो वेटेज है वो 33% होनी चाहिए और जो 3 स्टॉक की जो वेटेज है वो 62% से ज्यादा की नहीं होनी चाहिए। ये मेन क्राइटेरिया इसके अंदर देखे जाते हैं। अगर आपने देखा होगा अभी जो करंट जो चल रहा है इसमें जो फर्स्ट जो है 28% के आसपास आपका HDFC bank है, ICICI bank 20% के आसपास का जो वेटेज रखता है अभी। तो अगर इनका अगर देखा जाए तो वेटेज इतना अभी नहीं आएगा। तो अभी जैसे ही अगर ये हुआ था तो रीबैलेंसिंग करने के लिए फिर उसके अंदर देखा जाता है कि ये क्राइटेरिया इसमें फुलफिल होता है या नहीं होता है, फिर उसमें इंक्लूड या एक्सक्लूड उस स्टॉक्स को किया जाता है।
अब इसमें रीबैलेंसिंग कब कब की जाती है स्टॉक्स के अंदर, ये देखेंगे। अब जो ये स्टॉक्स में जो रीबैलेंसिंग होती है वो होती है सेमी एंड एनुअली बेसिस पे। कैसे? The cut off date होती है इसकी, एक डेट डिसाइड कर दी जाती है। जैसे कि इसकी जो बैंक निफ्टी की एक डेट है 31 जनवरी एंड सेकंड डेट है जुलाई 21 31। ये हर साल इसको रीबैलेंसिंग के लिए रिशेड्यूल किया जाता है कि 31 of January and 31 of July. अगर कोई कंपनी इसमें आनी है या जानी है तो इसके अंदर इंडेक्स में रीबैलेंसिंग के लिए एक दो डेट फिक्स रहती है। बट इसको हम क्या कैसे एक्सचेंज करता है इसके अंदर, फॉर सेमी या annual review of indices average data of 6 month ending the cut off date is considered. यानी कि जो इसकी डेट है वो आपको 6 मंथ्स के एवरेज डाटा के हिसाब से इसके अंदर किया जाता है कट ऑफ डेट। और जो इसको बताया जाता है वो बताया जाता है 4 वीक प्रायर नोटिस, यानी कि जो एक्सचेंज नोटिस करता है इसको तो 4 हफ्ते पहले इसको नोटिस दे दिया जाता है कि ये वाली कंपनी इसके अंदर इंक्लूड होगी या ये वाली कंपनी इसके अंदर एक्सक्लूड होगी। तो is given to market from the date of change, यानी कभी भी अगर इस मार्केट के अंदर इसमें चेंज करना है तो वो एक्सचेंज इनको नोटिस दे दिया जाता है कि ये इंक्लूड है इंडेक्स में बैंक निफ्टी में और ये एक्सक्लूड किया जाता है। अब हम जानेंगे इसके अंदर कौन कौन से ये इंडेक्स के अंदर कौन कौन से स्टॉक्स क्या क्या वैल्यू रखते हैं और इनकी प्राइस क्या क्या है और कैसे ट्रेड करते हैं ये वाले। अब हम देखेंगे बैंक निफ्टी। बैंक निफ्टी जो कि F&O में भी है और स्पॉट प्राइस भी जो चलता है। जो अभी जो बैंक निफ्टी का जो स्पॉट प्राइस है वो लास्ट प्राइस जो अभी चल रहा है वो है 39,612 रुपीज, यानी कि कल की क्लोजिंग से अगर हम देखे जाएं तो 94 रुपीज के आसपास अप है और परसेंटेज के हिसाब से 0.24% के आसपास ये बुलिश है। अगर इंट्राडे मूवमेंट के हिसाब से देखा जाए तो इंट्राडे जो मूवमेंट है इसकी 39,442 रुपये 15 पैसे का इसका लो है और हाई है आपका 39,768 रुपये का। अप्रोक्सीमेटली अगर इंट्राडे अगर मूवमेंट अगर देखी जाए तो इसमें 300 पॉइंट की मूवमेंट हो चुकी है, जो बैंक निफ्टी में काफी ज्यादा नहीं, अप्रोक्सीमेटली काफी ज्यादा मूवमेंट बैंक निफ्टी में देखी जाती है करने के लिए। और जो कल की जो क्लोजिंग थी इसकी 39,518 रुपये 20 पैसे की थी। और वॉल्यूम के हिसाब से अगर देखा जाए कितने स्टॉक्स में इसमें अभी तक काम हो चुका है वो है 15,05,65,000 में अभी तक इंट्राडे में करंट में ट्रेडिंग हो चुकी है। टोटल अगर वैल्यू के हिसाब से देखा जाए तो इंट्राडे में 3,500 करोड़ के आसपास का इसका वैल्यू वॉल्यूम हो चुका है। और एक साल के लो के और हाई के रेट के बारे में अगर देखें तो अभी जो इसका जो लो बना है 52 वीक लो वो है 23,612 रुपीज 70 पैसा और हाई है इसका 40,011 रुपये 15 पैसे। अगर देखा जाए 52 वीक लो और हाई के डिफरेंस के बारे में तो अप्रोक्सीमेटली 20 7000 के आसपास इसने एक साल के अंदर मूव दे दिया है अभी तक। अगर वैसे देखा जाए तो इसका जो लो बनाया है वो 16,000 के आसपास बनाया था कोरोना के टाइम के अंदर, और जो अभी हाई के आसपास जो चल रहा है 40,000। करंट सिनेरियो के हिसाब से अभी ये काफी बुलिश है और काफी ज्यादा रिटर्न दिया है इसमें बैंक निफ्टी ने।